Dog found himself a new master के question answer करेंगे। ये लेसन मैंने पहले करवा दिया है, आप वो वीडियो जाकर देख सकते हो। और question answer करने से पहले आप एक बार और वो वीडियो देख लें ताकि आपको question answer बढ़िया तरीके से समझ आए। तो चलो हम इसके question answer करते हैं। पहला आपका question है, why did the dog feel the need for a master? कुत्ते को एक मालिक की आवश्यकता क्यों महसूस हुई? तो आप इसका answer लिखोगे, the dog felt for the need of a master because he was sick and tired of his routine life of searching food here and there. कुत्ते को मालिक की आवश्यकता महसूस हुई क्योंकि वह भोजन की तलाश में रोज़ाना इधर उधर भटकता था, तो वह बीमार हो जाता था और थक जाता था। सेकंड आपका question है, who did he first choose as his master? Why did he leave that master? उसने सबसे पहले अपना मालिक किसे चुना और उसे बाद में छोड़ क्यों दिया? तो आप इसका answer लिखोगे, he first chose wolf as his master. उसने सबसे पहले भेड़िए को चुना था। ही लेफ्ट हिम, उसने उसे छोड़ दिया, because क्योंकि he was afraid of bear, क्योंकि वह भालू से डर गया था। थर्ड आपका question है, who did he choose next? उसने आगे किसे चुना? तो आप इसका answer लिखोगे, he chose bear as his master next. उसने भालू को अपना अगला मालिक चुना। नेक्स्ट है आपका, why did he serve the lion for a long time? उसने शेर की सेवा लंबे समय तक क्यों की थी? तो आप इसका answer लिखोगे, he served the lion for a long time because उसने शेर की लंबे समय तक सेवा की क्योंकि There was no complaint and no one could dare touch him. क्योंकि उसे कोई शिकायत नहीं थी और कोई भी उसे छू उसे छूने की हिम्मत नहीं करता था। नेक्स्ट आपका question है, Who did he finally choose as his master and why? उसने आखिरकार अपना मालिक किसे चुना और क्यों? आप इसका answer लिखोगे, He finally chose man as his master. आखिर में उसने आदमी को अपना मालिक चुना। He was stronger than the lion. वह शेर से ज़्यादा ताकतवर था। तो ये थे बच्चों आपके question answer. अगर आपने लेसन ढंग से पढ़ा है तो आप इसके question answer आराम से कर सकते हो। नेक्स्ट आपका पार्ट बी है। इसमें आपको पूरे लेसन की समरी दी हुई है। समरी मतलब सारांश, मतलब पूरे लेसन का छोटा रूप, लेकिन उसमें कुछ जगह खाली है, ब्लैंक है, तो आपको जो बॉक्स में शब्द दिए हुए हैं वो उठा के वहाँ पर लिखने हैं। तो मैं इसको पैसेज को पूरा पढ़ देता हूँ और आप इसको साथ-साथ फिल कर लेना। This is the story of a dog who used to be his own master. He decided to find a master stronger than anyone else. First he found a wolf, but the wolf was afraid of the bear. The dog thought that the bear was the strongest of all. After some time, the dog met a lion who seemed the strongest. He stayed with the lion for a long time. One day he realized that the lion was afraid of man. To this day, the dog remains man's best friend.
नेक्स्ट आपका पार्ट है जिसमें बॉक्स में कुछ शब्द दिए हुए हैं जो कि एक पूरे समूह को दिखाते हैं। तो आपको नीचे खाली स्थान में उसको करेक्ट तरीके से भरना है। जैसे इसमें एग्जाम्पल दिया हुआ है, ए हर्ड ऑफ काउज, गायों का झुंड। तो उस हिसाब से आपको नीचे रिक्त स्थान भरने हैं। पहला है आपका ए, आप इसमें लिखोगे फ्लीट ऑफ शिप, यानी बहुत सी शिप को फ्लीट बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका फ्लावर, इसमें आप लिखोगे बंच। बंच मतलब होता है गुच्छा, यानी बहुत से फूलों का गुच्छा। थर्ड आपका चिक्स। चिक्स होते हैं चूजे, यानी मुर्गी के छोटे बच्चों को चूजे कहते हैं, और बहुत से चूजों को brood, B R W O D. Next है आपका कैटल। नेक्स्ट है आपका herd, H E R D, a herd of cattle. Next है आपका बंडल, स्टिक, लकड़ियों का समूह, उसको बंडल बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका फ्लोक। फ्लोक मतलब होता है झुंड, इसमें आप लिखोगे फ्लोक। नेक्स्ट है आपका स्कूल, और लास्ट है आपका पैक। भेड़ियों के ग्रुप के लिए पैक शब्द का यूज करते हैं। इसी का आपका नेक्स्ट पार्ट है, इसमें आपको नाउन बनाने हैं, जिसमें जो शब्द नीचे दिए हुए हैं उनके पीछे या तो एन ई डबल एस या I T Y या टी वाई या वाई जोड़कर आपको नाउन बनाने हैं। नाउन मतलब संज्ञा। ऑनेस्ट, ऑनेस्ट मतलब होता है ईमानदार, आप इसे लिखोगे ऑनेस्टी। नेक्स्ट आप लिखोगे काइंड का काइंडनेस। नेक्स्ट है क्रूल, क्रूल का आप लिखोगे cruelty, C R U E L T Y, cruelty. Calm, तो आप इसको लिखोगे कामनेस। नेक्स्ट आपका सैड, तो इसका लिखोगे सैडनेस। नेक्स्ट आपका एक्टिव, इसकी लिखोगे एक्टिविटी। नेक्स्ट आपकी क्रिएटिव, इसके लिख-, इसका लिखोगे क्रिएटिविटी। नेक्स्ट आपका सिंसियर, इसकी लिखोगे सिंसियरिटी। नेक्स्ट आप, नेक्स्ट आपका चीयरफुल, इसको लिखोगे चीयरफुलनेस।
चीयरफुलनेस। नेक्स्ट है आपका बिटर, इसका लिखोगे बिटरनेस। नेक्स्ट है आपका सेंसिटिव, इसका लिखोगे सेंसिटिविटी। और लास्ट आपका ग्रेट, इसका लिखोगे ग्रेटनेस। तो ये आपका बच्चों लेसन कंप्लीट हो चुका है। आप इस लेसन को पढ़ लेना और इसके question answer कर लेना।